बुलिट पर सवार होकर पठाके बजाने और शोर मचा कर देहशत फैलाने वालो जरा सावधान हो जाओ अब पुलिस की नजरे सीधी आप पर है पानीपत पुलिस ने बुलिट के सालेंसर से पठाके बजाने वालो पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है पुलिस ने पिछले एक महिने में पानीपत के अंदर करीब सतर बुलिट बाइकों के साथ लाक रुपे के चालान काट दिये है पुलिस अधिकारियों का कहना है कि आम लोगों की परिशानी को देखते हुए पुलिस ने बुलिट सवारों के खिलाफ ये एक्शन लिया है और अगर बुलिट सवारों की आवारा गर्दी बंद नहीं हुई तो चालान का सिलसिला बदस्तूर जारी रहेगा पुलिट सवारों के जिसे अनुसार जो बुलिट पटाकों खिलाफ अभ्यांद जारी किया गया है जो आवारा गर्दी के बच्चे हैं जो पटाके बटकाते हैं उनके चलान किये जा रहे हैं जो करीब हमने अब तक सतर बुलिटों के चलान किये हैं जो करीब उनका जुर्माना साथ लाक के करीब बढ़ता है और हमारी जंचा अपील है कि वो अपने बच्चों को समझाए बुलिट पटाके ने बटका है जो आठ पेशन रहे रहती है उनके साथ कभी मिस हैपनिंग कोई भी हाठ दिकत आ सक अपने बच्चों को समझाए और जो छोटे बच्चे हैं उनको विकलना दे देख रहे हैं लगातार खबरें आ रहे हैं हम चालान कर रहे हैं बुलिट के और आपको पता है कि बुलिट का पटाका बजता है कि अगर कोई बिमार आदमी साथ मोगा तो उसका दिल पर मुझे बच्चे नहीं लगता कि वो बसे हैं तो इतना भाएंकर खतरना किसम का पताका होता है तो इस अभी को में तो कहुंगा बच्चों पर कंट्रोल रखें और कानून अपनी जिगा पूरा सक्त है और अपना काम कर रहा है और एक और हमने इसमें किया है कि जो लोग जो मिस्थ फाइन होता और इसके पटाके के अलावा उसमें और कई चीज़ें नहीं होती वो भी साथ लगते हैं इसलिए कई कई चालांस में तो फाइल पचास जार से तक का भी गया है उपर भी गया है तो वो डिपेंड करता कि उसने क्या क्या वाइशन किया बुलिट से पटाका फो पटाके फोड़ते हैं लेकिन इस दोरान आम लोगों में भै फैलता है वही दिल के मरीज़ों के लिए बुलिट पटाकों की आवास खतरनाक साबित हो सकती है हाला कि पुलिस ने ऐसे बुलिट चालोकों पर नकेल कसने की कारिवाई शुरू कर दी है अब देखना होगा कि बुलिट के पटाकों का शोर सडकों पर कब तक खत्म होता है पानिपस से अनिल कुमार पंजाब केस्टी टीवी